हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 अक्टूबर से लेकर 24 अक्टूबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं knight of pentacles reverse and tree. और इस कार्ड को Taurus अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें हॉर्स है और हॉर्स कहीं खड़ा हुआ है। तो देखिए, पुराने ज़माने में हॉर्सेस ही एक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होते थे। तो फिर से मैं कहूँगी कि हॉर्सेस कहीं चेंज, मोशन, मूवमेंट, शिफ्ट की बात करते हैं। लेकिन अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो अगेन हॉर्स खड़ा हुआ है और कहीं you know ये कार्ड भी रिवर्स है। तो कुछ Taurus के लिए हो सकता है कि एक शिफ्ट, एक मूवमेंट आप लाना चाह रहे हैं या फिर कुछ चेंजेस, कुछ शिफ्ट, कुछ मूवमेंट इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है। लेकिन कहीं Taurus आप खड़े हुए हैं, आप कहीं उतने एक्शन, उतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप कहीं चीज़ों को और समझना चाहते हैं और अंडरस्टैंड करना चाहते हैं। या मैं कह सकती हूँ कि जब तक कि आपको एक श्योर शॉट पिक्चर नहीं दिखती है, जब तक कि आप कम्प्लीटली सेफ और सिक्योर नहीं महसूस करते हैं, तब तक आप आगे नहीं बढ़ना चाह रहे हैं। तो अगेन मैं कहूँगी आप बहुत सोचते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि लिटरली किसी चीज़ को लेकर आप एक ज़िद पकड़े हुए हैं कि भाई जब तक आपके हिसाब से या फिर अगेन मैं कहूँगी जैसे आप चाहते हैं वैसे चीज़ें नहीं होंगी तब तक आप आगे नहीं बढ़ेंगे। तो देखिए Taurus, सोचना, समझना, थोड़ा सा सेफ, थोड़ा सा सिक्योर होके आगे बढ़ना बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, जब हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं तो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं और हम उन्हें मिस करते हैं, बाद में हम रिग्रेट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कहूँगी Taurus कि आप सोचें, समझें, लेकिन कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आती है तो उसको ज़रूर आप अवेल करें। और नीचे देखिए ट्री का कार्ड कहता है Affairs with your family. तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि you know family से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं जिसकी वजह से किसी लेवल पे आपका प्रोफेशनल फ्रंट अफेक्ट हो रहा है, या फिर जिसकी वजह से आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में इतना एक्टिवली चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, इतना एक्टिवली चीज़ों में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए पैसा भी आपके हाथ से जाता हुआ दिख रहा है, या मैं कह सकती हूँ कि एक खर्चा होता हुआ दिख रहा है। नटशेल में देखिए एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप लाना चाह रहे हैं, नहीं ला पा रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि उतना स्टेबल, उतना सिक्योर स्पेशली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक आप महसूस करते हुए नहीं दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of cups and younger man. तो देखिए एट ऑफ कप्स का कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो ये जो फिगर हैं वो कप्स को छोड़ के आगे बढ़ रही हैं। और देखिए नटशेल में अगर इस कार्ड का मीनिंग मैं आपको बताऊं तो ये कार्ड कहता है कि अगेन किसी चीज़ को छोड़ के आगे बढ़ना, और कुछ ऐसा ही Taurus आप लोगों के लिए भी स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिनको Taurus छोड़ के आप आगे बढ़ रहे हैं। कुछ लोगों के लिए कोई आदत हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई बिहेवियर हो सकता है, कुछ लोगों के लिए टेम्परेली या फिर परमानेंट कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई लव्ड वन हो सकता है, कोई क्लोज वन हो सकता है। अगेन मैं कहूँगी कि जिसको छोड़ के आप आगे बढ़ रहे हैं और कहीं इन the process आप इमोशनली लो फील करते हुए दिख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि आप इमोशनली हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है ना कि सब चीज़ें ठीक-ठाक होती हैं, लेकिन कोई भी चीज़ हमें वो इन्जॉयमेंट, वो सेटिस्फेक्शन, वो जॉय नहीं दे पाती है। और कुछ ऐसा ही इस वीक आप लोगों के लिए भी दिख रहा है, जहाँ पे you know कहते हैं ना मन उचाट सा हो गया है, अगेन किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है। तो मैं आपको यही कहूँगी Taurus, ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं। नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा। और वैसे भी देखिए अगर आप इस रीडिंग को पहले से ही देख रहे हैं और कुछ ऐसा ही आप महसूस भी कर रहे हैं तो एक कॉन्शियस एफर्ट के साथ, एक कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ आप इन एनर्जीज़ को चेंज भी कर सकते हैं। यानी कि आप कुछ ज़रूर इस वीक ऐसा करें जिससे कि एक एंथुजियाज़म, एक एक्साइटमेंट चीज़ों को लेकर आए, जिससे कि आप इमोशनली बेटर फील करें। और देखिए मैंने हमेशा कहा है कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है, तो इस वीक भी मैं आपको यही कहूँगी कि आप इस रीडिंग से एक गाइडेंस लें और इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करें। <clears throat> एंड एट ऑफ कप्स के नीचे यहाँ पे यंगर मैन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है डीलिंग्स और relationship with a younger man. तो देखिए हो सकता है कि कोई यंग इंसान है जिनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, जिनके साथ ज़्यादा आपकी डीलिंग्स हो रही हैं, ज़्यादा बातचीत हो रही है, या फिर जिनके ऊपर इस वीक आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए रेजोल्यूटनेस का कार्ड है। और देखिए ये कार्ड डिटर्मिनेशन की बात करता है, अनवेवरिंग फोकस की बात करता है, यानी जो भी आप चाहते हैं उसके लिए बहुत ज़बरदस्त एक will power रखने की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि एक फोकस रखने की बात करता है। देखिए ये स्टोरी मैंने आप लोगों को बहुत बारी शेयर करी है और इस वीक भी शेयर कर देती हूँ। हम सब लोग महाभारत के बारे में जानते हैं, हम सब लोग द्रोणाचार्य के बारे में जानते हैं। देखिए एक बारी क्या होता है ना कि द्रोणाचार्य जी कौरवों और पांडवों को धनुर्विद्या सिखा रहे थे, तो you know वो सोचते हैं कि चलो भाई इनका टेस्ट भी ले लेते हैं। और टेस्ट लेने के लिए वो एक मिट्टी की चिड़िया पेड़ पे रख देते हैं और सब राजकुमारों को कहते हैं कि आप चिड़िया की आंख पे तीर कमान लगाएं। तो सोचते हैं कि पहले मैं सबसे पूछ लेता हूँ कि उनको क्या दिखाई दे रहा है। कोई बोलता है कि उनको पेड़ दिखाई दे रहा है, गुरुजी बोलते हैं कि आप नहीं लगा पाएंगे तीर कमान चिड़िया की आंख में। दूसरा बोलता है कि मुझे डाली दिख रही है, तीसरा बोलता है मुझे चिड़िया दिख रही है। ऐसे करके देखिए वो सबको मना करते रहते हैं कि आप चिड़िया की आंख में तीर कमान नहीं लगा पाएंगे। और एंड में जब वो अर्जुन से पूछते हैं तो अर्जुन कहता है कि गुरुजी मुझे सिर्फ़ और सिर्फ चिड़िया की आंख दिख रही है। और गुरुजी कहते हैं अर्जुन सिर्फ आप ही you know चिड़िया की आंख पे तीर कमान लगा पाएंगे। तो यहाँ पे मॉरल ऑफ the story ये है कि जो भी आप चाहते हैं, जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, अगर आप सिर्फ़ और सिर्फ उस पर फोकस करेंगे तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको you know अपने मकसद को हासिल करने से रोके। और अगर आप डिस्ट्रैक्टेड रहेंगे, अगर आप अगेन मैं कहूँगी कि एक फ़ोकस नहीं रख पाएंगे, तो कोई भी चीज़ आपको आपके गोल, आपके मकसद को हासिल नहीं करवा सकती है। तो यहाँ पे देखिए फिर से मैं कहूँगी नटशेल में एक will power, एक डिटर्मिनेशन और जो भी आप चाहते हैं उसके लिए अनवेवरिंग फोकस रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए लिब्रा साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए इस वीक होगा फ्राइडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।